Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो जैसा कि आपको मैंने पहले ही बता दिया था कि वंशक्रम और वातावरण, इससे संबंधित कुछ क्वेश्चन जो हैं उनकी प्रैक्टिस हम करेंगे। आप लोगों ने चैप्टर याद कर लिया होगा। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन, वातावरण वह बाहरी शक्ति है जो है जो हमें प्रभावित करती है, यह कथन किसका है? वातावरण वह बाहरी शक्ति है जो हमें प्रभावित करती है, यह कथन किसका है? तो फटाफट से आंसर अपना लगाना है। वुडवर्थ, रॉस, डार्विन या गाल्टन। डेफिनेशन से संबंधित प्रश्न जो है वो आपके एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? वुडवर्थ, रॉस, डार्विन या गाल्टन। फटाफट से आंसर लगाइए। तो जो सही आंसर है वो होगा रॉस। ठीक है, तो जिन्होंने सही किए हैं तो वो अपने आप को एक मार्क्स दें, और जिन्होंने नहीं किया है तो वो याद कर लें कि रॉस ने कहा कि वातावरण वह बाहरी शक्ति है जो हमें प्रभावित करती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन टू, आंख का रंग को कौन सा कारक प्रभावित करता है? वातावरण, समाज, अनुवांशिकता या हार्मोन्स। आंख के रंग को कौन सा कारक प्रभावित करता है? वातावरण करता है, समाज करता है, आनुवांशिकता करता है या हार्मोन करता है? तो फटाफट से आंसर देना है, टाइम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करना है। जिनको आता है तो वो कर सकते हैं। अब देखिए मैं इसका सही आंसर बताऊंगी। इसका सही आंसर है आनुवांशिकता। ठीक है, तो इसका आंसर जो है वो सही है। नेक्स्ट है थर्ड क्वेश्चन, बौद्धिक क्षमता तथा कमजोर स्वास्थ्य लक्षण है। बौद्धिक क्षमता और कमजोर स्वास्थ्य लक्षण किसके हैं? संरचनात्मक के, क्रियात्मक के, मानसिक के या ब और स, यानी क्रियात्मक और मानसिक दोनों के। तो सोचिए, इसी तरीके के प्रश्न आपके एग्जाम में आएंगे। तो देखिए मैं बिल्कुल एंड में देखूंगी कि कितने बच्चों ने कितने सही आंसर दिए हैं। ठीक है, आप लोग अपने आंसर जो है वो लगाते जाइए। तो देखिए बौद्धिक क्षमता, बौद्धिक क्षमता वो किससे संबंधित है? मानसिक से। और कमजोर स्वास्थ्य लक्षण ये किससे संबंधित संबंधित है? क्रियात्मक से। आंसर होगा डी ऑप्शन, यानी फोर ऑप्शन, ब और स दोनों। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर फोर, मेंडल ने अनुवांशिकी संबंधित प्रयोग किस पर किया? चूहे पर, मटर पर, अ और ब दोनों या इनमें से कोई नहीं। मेंडल ने आनुवांशिकी संबंध प्रयोग किस पर किया? आनुवांशिकी संबंधित प्रयोग किस पर किया? चूहे पर किया, मटर पर किया, दोनों पर ही किया या इनमें से किसी पर नहीं किया?
तो इसका सही आंसर जो है वो ये होगा, देखिए कुछ वन और कुछ टू दोनों में ही कंफ्यूज हैं। देखो इसका आंसर होगा अ और बा दोनों, चूहे पर भी किया और मटर पर भी किया, जिसमें मटर का जो प्रयोग है वो इनका सबसे ज्यादा फेमस रहा। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव, बुद्धि तथा अस्तित्व पर वातावरण का प्रभाव सिद्ध करने के लिए गॉडार्ड या गार्डन ने प्रयोग किया। बंजर जाति के बच्चों पर, विद्वानों पर, अनाथालय में या उपरोक्त सभी। तो सोचिए फटाफट से इसका सही आंसर और फटाफट से लगाते जाइए कि फिफ्थ क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा। आप लोग क्वेश्चन नंबर डालकर और फिर उसका आंसर बताया करिए। जैसे क्वेश्चन नंबर फाइव का आपने थ्री बताया है तो क्वेश्चन नंबर फाइव आगे थ्री, ऐसे। तो इसका सही आंसर होगा बंजर जाति के बच्चों पर। क्वेश्चन नंबर सिक्स, उत्पादक सूत्रों के निरंतरता का सिद्धांत किसने दिया? गॉडार्ड ने, गावर्ड ने, गार्टन ने या बीजमैन ने? उत्पादक सूत्रों के निरंतरता का सिद्धांत किसने दिया? तो देखिए सिद्धांत जो है वो किसने दिया, आपने याद किया है तो आप बिल्कुल सही लगा देंगे, यहाँ सोचने की तो बात है ही नहीं। तो इसका सही आंसर जो है वो ये होगा गार्टन। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन, प्रत्येक संतान में माता पक्ष से कितने प्रतिशत लक्षण आते हैं? पचास प्लस एक प्रतिशत, पचास प्लस दो प्रतिशत, पचास प्रतिशत या कोई नहीं। तो हम लोगों ने जब चैप्टर किया था साइकोलॉजी के, तो वहाँ मैंने आपको बहुत अच्छे से बताया था माता पक्ष और पिता पक्ष से कितने प्रतिशत लक्षण जो है वो संतान में आते हैं, और दादा और परदादा यहाँ का भी मैंने आपको बताया था। तो देखिए इसका सही आंसर होगा पचास प्रतिशत। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर एट, संतानों में लिंग निर्धारण का कार्य करता है माता पक्ष, पिता पक्ष, अ और ब दोनों या भगवान। तो देखिए यहाँ पर फोर्थ जो ऑप्शन है वो तो हो नहीं सकता, ठीक है। अब बताइए संतानों में लिंग निर्धारण का कार्य करता है, तो इसका जो सही उत्तर है मुझे नहीं लगता कि इसमें गलत होना चाहिए। तो देखिए इसका सही आंसर ये है पिता पक्ष से, ठीक है। तो जिन्होंने माता पक्ष पिता पक्ष दोनों को ही लगाया है तो देख लीजिए पिता पक्ष से ही संतानों में लिंग निर्धारण का कार्य होता है। नेक्स्ट देखिए नाइन्थ क्वेश्चन, एक ही माता पिता की संतानों में एक में माता व दूसरे के पिता के लक्षण प्रकट होना वंश क्रम का सिद्धांत है।
प्रत्यागमन का सिद्धांत, अर्जित गुणों का हस्तांतरण, सूत्रों की निरंतरता या बीज कोश का सिद्धांत। एक ही माता पिता की संतानों में एक में माता के लक्षण और दूसरे में पिता के लक्षण, ऐसा होना वंशक्रम का कौन सा सिद्धांत है? तो ये जो आंसर है इसका वो राइट होगा। एग्जाम में देखिए आप लोग रिवीजन तक पहुँच चुके थे, आपका एग्जाम तो हो जाना चाहिए था अब तक, तो ये आंसर जो है वो सभी का सही होना चाहिए था, प्रत्यागमन का सिद्धांत। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर टेन, प्रत्येक संतान में कितने प्रकार के गुणसूत्र अपनी भूमिका निभाते हैं? दो गुणसूत्र, छियालीस गुणसूत्र, तेईस गुणसूत्र या बाईस गुणसूत्र। क्वेश्चन कैसे पूछा है? प्रत्येक संतान में कितने प्रकार के गुणसूत्र अपनी भूमिका निभाते हैं। तो यहाँ पर जो कुल गुणसूत्र हैं वो पूछे हैं, ठीक है। तो क्या होगा इसका सही आंसर? तो इसका सही आंसर जो होगा वो होगा छियालीस गुणसूत्र। यदि यहाँ पर जोड़े पूछे जाते तब आप ऑप्शन नंबर थ्री को राइट करते, तेईस गुणसूत्र को। चलिए नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन इलेवन, वातावरण वह वस्तु है जो व्यक्ति के जीन के अतिरिक्त समस्त घटकों को प्रभावित करता है। पीटरसन ने कहा है, बिने ने कहा है, ब्रूनर ने कहा है या एनास्टसी ने कहा है कि वातावरण वह वस्तु है जो व्यक्ति के जीन के अतिरिक्त समस्त घटकों को प्रभावित करता है। जो रॉस की डेफिनेशन है कि वातावरण वह बाहरी शक्ति है जो प्रभावित करती है हमें, तो वो इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा डेफिनेशन। तो वहीं ये वाली डेफिनेशन जो है वो किसकी है? अब देखिए इसका सही उत्तर यहाँ पर गलत कर रहे हैं एनास्टसी, ठीक है। इसका सही आंसर क्या है? एनास्टसी। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, वे समस्त परिस्थितियाँ जो नवजात शिशु को मां के गर्भ में प्रभावित करती हैं, पोषण, आंतरिक वातावरण, मां का स्वास्थ्य या बाहरी वातावरण। तो ऐसी कौन सी परिस्थितियाँ हैं इनमें से जो एक नवजात शिशु को मां के गर्भ में प्रभावित करती हैं? तो मां के गर्भ में की बात हो रही है, तो यहाँ बाहरी स्वास्थ्य जो है वह ये तो नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ आंसर जो है वो क्या होगा? मिलते जुलते से ही आंसर है, लेकिन जो सही आंसर जाएगा वो होगा आंतरिक वातावरण।
नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन, एक संपन्न परिवार का बालक विद्यालय में अनुशासनहीनता करता है, इसका क्या कारण हो सकता है? मनोशारीरिक, आर्थिक, सामाजिक या पारिवारिक। एक संपन्न परिवार का जो हर चीज से संपन्न है, फिर भी वो बालक जो है विद्यालय में अनुशासनहीनता करता है, तो ये प्रभाव जो है वो किसका होगा? क्या उसके परिवार का होगा, समाज का होगा, उसकी मनस्थिति या शारीरिक होगा या आर्थिक होगा? तो इसका जो सही उत्तर रहेगा वो रहेगा आर्थिक प्रभाव। ठीक है, नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, तुम मुझे एक नवजात शिशु दो, मैं उसे डॉक्टर, भिखारी या अध्यापक बना सकता हूँ, यह कथन किसका है? बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट लाइन है ये, पियाजे का, स्किनर का, वुडवर्थ का या वॉटसन का। कौन कहते हैं कि तुम मुझे कोई भी बालक दे दो, जैसा आप उसे चाहते हैं मैं उसे बना सकता हूँ। तो ऐसी डेफिनेशन जो है वो कहने वाले हैं पियाजे, स्किनर, वुडवर्थ या वॉटसन। तो ये तो लगभग सभी का ही सही जाएगा ये वाला आंसर, क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है। इसका सही उत्तर है वॉटसन। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, साहित्यकार के बेटे में जन्म से ही साहित्य संबंधित लक्षणों का पाया जाना वंशक्रम की कौन सी विशेषता है? मानसिक विशेषता है, असाधारण विशेषता है, गॉड गिफ्टेड है या प्रतिभाशाली है? एक साहित्यकार का बेटा जो है वो जन्म से ही साहित्य संबंधी लक्षणों, लक्षण उसमें है, तो ये वंशक्रम की कौन सी विशेषता है? तो ये जो विशेषता है वो होगी मानसिक विशेषता। ठीक है, ये असाधारण नहीं है क्योंकि साहित्यकार का बेटा साहित्य संबंधी लक्षण पाए जा सकते हैं, ये होगी मानसिक विशेषता। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, निम्न में से कौन सा वातावरण का नियम नहीं है? समानता का नियम, भिन्नता का नियम, प्रत्यागमन का नियम या अभिप्रेरणा का नियम। तो वातावरण के और वंशक्रम के नियम जो है वो हमने पढ़े थे बहुत ही अच्छे से। एक लड़की यह कह रही थी कि क्या आपके जो नोट्स हैं उनको पढ़कर एग्जाम में यहाँ से बाहर कुछ नहीं आएगा? बिल्कुल कुछ भी नहीं आएगा। नोट्स जो हैं वो बिल्कुल बुक से ही बनाए गए हैं। तो इसका आंसर जो सही होगा वो होगा अभिप्रेरणा का नियम। ठीक है, जो कि वातावरण का नियम नहीं है। समानता, भिन्नता और प्रत्यागमन ये सभी वातावरण के नियम हैं। अनुवांशिकता की इकाई है क्रोमोसोम, निषेचित अंडा, जीन या युग्मनज। तो देखिए इसमें से अनुवांशिकता की जो इकाई है वो क्या है? अब यहाँ पर ऑप्शन नंबर दो और ऑप्शन नंबर चार, इसको तो मैं ही रॉन्ग कर देती हूँ। अब आप बताइए एक और तीन में से कौन सा सही होगा? अनुवांशिकता की इकाई है क्रोमोसोम या जीन।
तो इसका सही आंसर जो है वो रहेगा जीन। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 18, बालक के जन्म से ही किसी बीमारी का होना व अधिक अंगों का आना वंशक्रम की कौन सी विशेषता है? मानसिक विशेषता है, क्रियात्मक विशेषता है, स्वास्थ्य विशेषता है या असाधारण विशेषता है? तो ये किसमें जाएगा? ये जाएगा एबनॉर्मल, ठीक है, असाधारण विशेषता होगी। चलिए नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 19, जन्म से ही बालक के शरीर के अंगों का छोटा एवं बड़ा होना ये वंशक्रम की कौन सी विशेषता है? असाधारण विशेषता है, संरचनात्मक विशेषता है, क्रियात्मक विशेषता है या मानसिक विशेषता है? तो साइकोलॉजी में देखिए ज्यादा से ज्यादा सोचने का विषय है ये, आप जितना अच्छा सोच पाएंगे उतना ही अच्छा आप इस आंसर दे पाएंगे। आंसर होगा संरचनात्मक, ठीक है। तो उसका जो बॉडी का स्ट्रक्चर है उससे संबंधित है ये प्रश्न कि जन्म से ही बालक के शरीर के अंगों का छोटा और बड़ा होना वंशक्रम की संरचनात्मक विशेषता है। नेक्स्ट देखिए, प्रकृति पोषण विवाद निम्न में से किससे संबंधित है? अब ये क्वेश्चन जो है वो सबको आना चाहिए। वातावरण व पालन पोषण, व्यवहार व वातावरण, वातावरण व अनुवांशिकी या अनुवांशिकी व वातावरण। तो देखिए इस चैप्टर की जो पहली लाइन या दूसरी लाइन जो है वो यही रहती है, प्रकृति पोषण विवाद। तो देखिए इसका सही आंसर क्या होगा। यहाँ पर जो प्रकृति को वातावरण से जोड़ रहे हैं तो उनका आंसर तो गलत हो जाता है। आंसर रहेगा अनुवांशिकी व वातावरण। साइकोलॉजी में देखिए प्रकृति जो है वो आनुवांशिकी और पोषण जो है वो वातावरण से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 21 क्वेश्चन, वंशानुक्रम के सिद्धांत से असंगत है। समानता का सिद्धांत, प्रत्यागमन का सिद्धांत, तत्परता का सिद्धांत या विभिन्नता का सिद्धांत। तो हम लोगों ने तो बहुत अच्छे से वंशक्रम या वातावरण के सिद्धांत जो हैं पढ़े थे, तो यहाँ तो देखकर ही पता लग रहा है कि ना तो ऑप्शन नंबर 1 बिल्कुल सही है वंशक्रम वंशानुक्रम का सिद्धांत, सेकंड भी सही है प्रत्यागमन का सिद्धांत, फोर्थ नंबर भी सही है विभिन्नता का सिद्धांत, लेकिन तत्परता का सिद्धांत किसका है? थॉर्नडाइक का, ठीक है। तो थर्ड जो है वो असंगत है।
नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 22, सामान्य संयुक्त कोशिका में गुण सूत्रों के जोड़े होते हैं। अब क्वेश्चन मैंने पूछ लिया है, लेकिन फिर भी ये लैंग्वेज बदलकर ये क्वेश्चन दोबारा पूछा जा रहा है कि सामान्य संयुक्त कोशिका में गुण सूत्रों के जोड़े होते हैं 22, 23, 44 या 46। तो देखिए मैंने क्वेश्चन में आपको अभी थोड़ी देर पहले ही समझाया था कि जब जोड़े पूछे जाएंगे तब आपका आंसर क्या होगा। आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर 2 23। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 23, प्रकृति पोषण विवाद में प्रकृति हमारे आसपास का वातावरण है, जैविकीय विशिष्टताएं या वंशानुक्रम सूचनाएं हैं, एक व्यक्ति की मूल प्रकृति है या भौतिक और सामाजिक संसार की जटिल शक्तियां हैं। अब आपका गलत नहीं होना चाहिए, हम हाल ही में ये क्वेश्चन जो है वो किया है हम लोगों ने। इसमें प्रकृति जो है उससे क्या अभिप्राय है? तो जैसा कि आप प्रकृति से मतलब नेचर से समझते हैं, लेकिन साइकोलॉजी की लैंग्वेज में प्रकृति का अर्थ क्या होगा? यहाँ आंसर आएगा जैविकीय विशिष्टताएं या वंशानुक्रम सूचनाएं। तो आज हमने 23 क्वेश्चन किए हैं, आप लोगों ने इसमें से कितनों के सही आंसर दिए हैं आपको ये बताना है। नेक्स्ट अभिवृद्धि और एवं विकास, इस चैप्टर से संबंधित प्रश्न जो है वो हम अगले वीडियो में करेंगे। आप लोगों को बहुत अच्छे से तैयारी करके आनी है, जिसमें सामाजिक विकास और शारीरिक विकास, संवेगात्मक विकास सभी आ जाते हैं, विकास से संबंधित आयाम। तो सभी कुछ आपको पढ़ के आना है। तो इस तरीके से आपकी रिवीजन जो है ये है आपकी वास्तविक रिवीजन, जिसको आपको अभी करना बहुत जरूरी है। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.